Welcome back to all students. In next part of this video, we were discussing age of groundwater. तो अभी हमें डिस्कस करना है how to calculate the age of ground water. Ground water की एज हम कैसे निकालते हैं। Age of ground water can be calculated as it is calculated for any fossil और रॉक। किसी भी रॉक की या फॉसिल की हम एज कैसे निकालते हैं, ये आपने अगर सुना है तो बिल्कुल सेम वही तरीका है ग्राउंड वाटर की भी एज निकालने का। रॉक या फॉसिल में हम क्या करते हैं, कई रेडियो एक्टिव।
बीएससी जियोलॉजी का स्टूडेंट है उसके लिए इतना ही समझना काफ़ी है। Natural level of any radioactive isotope decay exponentially as a function of time such that, जो रेडियो आइसोटॉप है वो इस तरह डिके होता है, उसको एक्सप्रेशन कैसे शो करते हैं हम, N T equals to N zero E की power minus lambda T. N T वहाँ क्या है, observed quantity of radio isotope, जो हमने सैंपल कलेक्ट किया पानी का उस टाइम उसमें N T observed quantity of radio isotope, उसमें ट्राइटियम या कार्बन 14 की हमने जो क्वांटिटी जब कलेक्ट किया है उस टाइम जो क्वांटिटी है वो क्या है, एन टी। एन जीरो है quantity of radio isotope at the time the water entered aquifer, जब वाटर एंटर हुआ था आज से मिलियन ईयर्स पहले या जो भी टाइम है, उस टाइम रेडियो आइसोटॉप की क्या क्वांटिटी होनी चाहिए थी वो है एन जीरो, वो हमें पता है। टी एज ऑफ वाटर, हमें एज निकालनी है, यही हमें टी हमें निकालना है, और lambda is a decay constant, ये कांस्टेंट होता है। और इस इक्वेशन को हम यूज़ करके हम टी जो कि एज ऑफ वाटर है वो निकाल सकते हैं। Using above equation we can calculate the age of ground water. अब जो एमएससी जियोलॉजी, एमएससी, बीएससी जियोलॉजी के स्टूडेंट उनके लिए काफ़ी है, लेकिन अगर किसी स्टूडेंट्स की जिज्ञासा अभी भी शांत नहीं हो रही कि कैसे ये बन रहा है, ये इक्वेशंस कहाँ से, तो मैथमेटिकली भी हम इसको नेक्स्ट पार्ट में हम डिस्कस करेंगे। तो आपका स्वागत है नेक्स्ट पार्ट के लिए। तो यहाँ पे धन्यवाद और आइए आप नेक्स्ट पार्ट में।